Hello my students, welcome to kademy classes. आज का हमारा टॉपिक है पर्सन। इंग्लिश का हमारा टॉपिक पर्सन। पर्सन में first person, second person, third person, ये हम डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं। और मैं बता दूं, ये जो पर्सन है इसका यूज़ हम देखेंगे कि कैसे हम इसे यूज़ करेंगे। हमारा अगर एग्ज़ाम में ssc का एग्ज़ाम, यूपीएससी एग्ज़ाम, चाहे इंडिया का कोई भी एग्ज़ाम हो जिसमें इंग्लिश पूछा जाता है, उसमें ये जो कॉन्सेप्ट है ये चीज़ बहुत समझनी ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि ये आपके राइटिंग स्किल में भी इम्प्रूव करेगा कि आपको फ़र्स्ट पर्सन कैसे लगाना है। सिंगुलर सब्जेक्ट हो तो सिंगुलर वर्ब लगेगा, प्लूरल सब्जेक्ट हो प्लूरल वर्ब लगेगा। ये सारी चीज़ें इस चीज़ में कवर हो जाएगी। देखिए, यदि आपको कुछ मेरे बारे में जानना है तो आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा मेरे से आप कनेक्ट हो सकते हैं और Telegram बच्चों ज्वाइन कर लेना, क्योंकि सारा डॉक्यूमेंट इस पर अपलोड होता है। चलो अब हम अपना स्टार्ट करते हैं। देखो भाई, ये जो पर्सन है, पर्सन व्यक्ति, पर्सन तीन प्रकार के होते हैं। इंग्लिश में तीन प्रकार के होते हैं। कितने होते हैं? तीन प्रकार के। कौन कौन से? एक होता है फ़र्स्ट पर्सन, एक होता है फ़र्स्ट पर्सन, दूसरा होता है '2nd Person और तीसरा होता है 3rd Person। पर्सन तीन प्रकार के, सिर्फ तीन ही प्रकार के पर्सन होते हैं, फ़र्स्ट पर्सन, '2nd Person और 3rd Person। अब देखो, ये जो फ़र्स्ट पर्सन होता है इसका मतलब ये है जो बोलने वाला है, जो बोल रहा है। मैं आपसे बोल रहा हूं तो मैं हो गया फ़र्स्ट पर्सन, ठीक है। जो बोलने वाला होता है वो होता है फ़र्स्ट पर्सन। जो सुनने वाला होता है, आप चूंकि सुन रहे हैं तो आप हो गए '2nd Person। जो सुनता है, जो लिसनर है, जो सुनने वाला है, उसे कहते हैं '2nd Person। और जिसके बारे में बात हो रही है, जिसके बारे में शिकायत हो रही है, चाहे जिसके बारे में तारीफ हो रही है, कुछ भी हो रही है, अगर तीसरे बंदे के बारे में कुछ भी हो रहा है तो उसे कहते हैं 3rd Person। मैं अभी बोल रहा हूं, मैं तुम लोग को पढ़ा रहा हूं, मैं हो गया फ़र्स्ट पर्सन। तुम लोग पढ़ रहे हो, तुम लोग हो गए '2nd Person। अगर मान लो मैं बात कर रहा हूं पीएम मोदी की, मैं बात कर रहा हूं योगी आदित्यनाथ की, मैं बात कर रहा हूं राहुल गांधी की, वो हो गए 3rd Person। इतना समझ में आया क्या? क्या होता है first person, second person, third person? चलो ठीक है। अब ये जो फ़र्स्ट पर्सन है ये दो प्रकार के हो सकते हैं, एक होता है सिंगुलर, एक हो सकता है प्लूरल। अरे भाई, अगर बोलने वाला सिर्फ एक है तो वो हो गया सिंगुलर, सिंगुलर मतलब एक। यदि बोलने वाला एक से अधिक है तो वो हो गया प्लूरल। अगर बोलने वाला सिंगल है, एक आदमी बोल रहा है तो वो हो गया सिंगुलर। यदि बोलने वाला एक से अधिक है तो वो हो गया प्लूरल। सेम उसी प्रकार से ये जो सुनने वाला है, यदि ये सुनने वाला सिर्फ एक है, यदि सिर्फ एक बच्चा सुन रहा है जो मैं पढ़ा रहा हूं तो वो हो गया सिंगुलर। यदि एक से अधिक सुन रहे हैं तो वो हो गया प्लूरल। समझ में आया क्या? सिंगुलर और प्लूरल। सिंगुलर सिर्फ एक होता है, एक, और प्लूरल हो गया एक से अधिक। सेम उसी प्रकार से अगर जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, जिसके बारे में भी बात कर रहे हैं, अगर सिर्फ और सिर्फ एक आदमी के बारे में बात कर रहे हैं तो वो हो गया सिंगुलर। अगर एक से ज्यादा के बारे में बात कर रहे हैं तो वो हो गया प्लूरल।
इतना आपको समझ में आ रहा होगा क्योंकि इतना तो आसान है। अब देखो भाई, अब मैं आपको बता रहा हूं इसका यूज कैसे आपको यूज करना है। देखो ये है यहाँ पे फ़र्स्ट Person, ये है आई और यहाँ पे है वी। क्या है यहाँ पे? वी। अब देखो ये जो आई है, I first person singular I होता है, प्लूरल वी होता है। सेम उसी प्रकार से 2nd Person सुनने वाला सिंगुलर यू होता है, प्लूरल भी यू होता है। 3rd Person singular he she it Ram Shyam, ये हो गए सिंगुलर 3rd Person में। अब प्लूरल में क्या हो गया? दे। अब देखो भाई ये है आई, ठीक है। अब आई है सिंगुलर। अब आपने अभी तक बचपन से पढ़ा है कि आई है सिंगुलर, लेकिन इसका मैं आपको यूज बता रहा हूं। इसका जो यूज है हमेशा इसको प्लूरल में यूज करते हैं, याद रखना। आई जो है हमेशा प्लूरल में यूज होता है। सिर्फ एक केस है, सिर्फ एक केस है पूरे सेंटेंस में जहां पे आई सिंगुलर की तरह यूज होता है, वो है पास्ट टेंस, सिंपल पास्ट। जहां पे आई सिंगुलर की तरह यूज होगा वो एग्जांपल आई वॉज। सिर्फ आई वॉज में ही सिंगुलर की तरह आई यूज हो रहा है, अदरवाइज हर जगह आई जो है वो हमेशा प्लूरल की तरह यूज होगा। आपको यूज देखना है कहाँ यूज करना है। सेम उसी प्रकार से होता है वी, वी तो प्लूरल है ही, तो हमेशा प्लूरल की तरह ही यूज होगा। इसका मतलब अगर सब्जेक्ट प्लूरल है, सब्जेक्ट हमारा आई भी प्लूरल हो गया, इसका यूज बता रहा हूं, है ही आई सिंगुलर, लेकिन इसका यूज प्लूरल की तरह करते हैं, याद रखना बच्चों, प्लूरल की तरह करते हैं। और उसी तरीके से वी हो गया, वी तो प्लूरल है ही, तो वी अगर प्लूरल सब्जेक्ट है तो वर्ब भी इसका प्लूरल होगा, याद रखना। ये सारे जो हम पढ़ रहे हैं ये सारा इसके सब्जेक्ट्स हैं। ये यहाँ पे आई सब्जेक्ट है और वी भी सब्जेक्ट है। अब हमें देखना है कि we as a subject singular है कि प्लूरल है, तो आपको दिख रहा है कि ये प्लूरल है। उसी प्रकार से ये आई है, आई सिंगुलर है कि प्लूरल है, आई आपको दिख रहा है सिंगुलर, आई आपको दिख रहा है सिंगुलर, और एक केस में सिंगुलर यूज होता है वो है आई वॉज। अदरवाइज हर जगह I as a plural use होता है, याद रखना बच्चों, प्लूरल यूज होता है, ये दिमाग में बिल्कुल बिठा लो। इतना समझ में आया क्या? चलो ठीक है। अगर इतना समझ में आया, जैसे कि तुम्हें उदाहरण देता हूं, आई आप बोलोगे तो आई गो बोलोगे हमेशा, आई आपका यूज होगा प्लूरल, गो है आपका प्लूरल वर्ब, तो आई गो बोलोगे। आप कभी ये नहीं बोलोगे आई गोज, गोज क्या है आपका वर्ब, क्या है सिंगुलर, तो आप कभी आई गोज नहीं बोलोगे। अगर आप आई गोज बोलते हो तो ये गलत हो गया, क्योंकि इसको एज ए प्लूरल यूज होता है। सिर्फ एक जगह आई सिंगुलर की तरह यूज होता है, मैंने आपको बता दिया, वो है वॉज। इतना आपको समझ में आया क्या? चलो ठीक है, आगे देखते हैं। अब हो गया 2nd Person, जो सुनने वाला है वो भी या तो सिंगुलर हो सकता है या तो प्लूरल हो सकता है। अब सबसे अच्छी बात यह है कि जो सुनने वाला है उसको चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, दोनों में हम यूज करते हैं यू।
चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, दोनों में यूज करते हैं यू। और इसका यूज अगर मैं बताऊं, इसका यूज, तो इसका यूज हमेशा एज अ प्लूरल सब्जेक्ट की तरह यूज होता है। 2nd Person जो यू है उसका एज अ यूज हमेशा प्लूरल की तरह होता है। अगर प्लूरल है तो इसका जो वर्ब होगा वो भी प्लूरल होगा। एक चीज आपको याद रखना है, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होगा, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होगा, इतना आपको पता है। चलो ठीक है, अब यहाँ पे जैसा कि देख रहे हो कि इसका जो यूज है यू का, ये एज ए सब्जेक्ट प्लूरल भी हो रहा है और वर्ब भी प्लूरल है, यानी कि कभी ये you singular use होता ही नहीं है, यू हमेशा प्लूरल की तरह सब्जेक्ट की तरह यूज होता है, इसलिए वर्ब हमेशा ये प्लूरल लेता है, ये आपको याद रखना है। इतना आपको समझ में आया क्या? 2nd Person भी। अब हम देखते हैं 3rd Person. 3rd Person भी दो प्रकार का हो सकता है, एक सिंगुलर एक प्लूरल। यदि एक के बारे में बात हो रही है तो वो हो गया सिंगुलर, एक से ज्यादा के बारे में बात हो रही है तो वो हो गया प्लूरल। अब ये जो 3rd Person है सिंगुलर, कौन कौन से हो सकते हैं? फॉर एग्जाम्पल जैसे कि ही हो गया, सी, इट, राम, श्याम, गीता, मोहन, ये सारे के सारे जो हैं सिंगुलर हैं। याद रखना ये सारे के सारे सिंगुलर हैं। यदि ये सब्जेक्ट सिंगुलर हैं, ये सारे एज ए सब्जेक्ट यूज हो रहे हैं, ये अगर सब्जेक्ट सिंगुलर हैं तो वर्ब कैसे लेंगे? ये भी सिंगुलर लेंगे। ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। फिर से मैं बता रहा हूं, 3rd Person दो प्रकार से हो सकते हैं, एक हो सकता है सिंगुलर, एक हो सकता है प्लूरल। ये जो सिंगुलर है, सिंगुलर, इसके एग्जांपल क्या होगा? ही, सी, इट, राम, श्याम, गीता, मोहन, सोहन, ये सारे के सारे हो गए सिंगुलर। ये सब्जेक्ट जब सिंगुलर होंगे तो इसमें वर्ब भी लेगा हमेशा सिंगुलर। ये चीज आपको समझनी है, ठीक है। अब उसके बाद ये है प्लूरल। 3rd Person में प्लूरल हमेशा दे होता है, हमेशा दे होता है। अब ये जो सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो वर्ब कैसा लेगा? प्लूरल लेगा। इसके एग्जाम्पल हम देखेंगे अभी, अभी आप कॉन्सेप्ट समझ लो। ये है दे प्लूरल, और इसका जो अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो ये वर्ब कैसा लेगा? प्लूरल। इतना आपको समझ में आया क्या? चलो ठीक है, फिर से एक बार रिवाइज कराता हूं मैं। देखो पर्सन तीन प्रकार के, first person, second person, third person. First person में सिंगुलर भी हो सकता है, प्लूरल भी हो सकता है। सिंगुलर है तो आई है, आई सिर्फ एक केस में सिंगुलर होता है, कहां पे? I was में यूज होता है। अदरवाइज आई हमेशा प्लूरल की तरह यूज होता है, आई हमेशा प्लूरल की तरह यूज होता है। और आई और वी हमेशा प्लूरल है ही और प्लूरल की तरह यूज भी होंगे। सेम उसी प्रकार से 2nd Person, 2nd Person हमेशा यू होता है, यू हमेशा प्लूरल की तरह यूज होता है। 3rd Person, 3rd Person दो प्रकार के, एक होता है सिंगुलर, एक होता है प्लूरल। सिंगुलर में ही, सी, इट, राम, श्याम, ये आपके सिंगुलर हो गए। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होगा। और प्लूरल में दे होता है, दे अगर प्लूरल सब्जेक्ट है तो वर्ब भी प्लूरल होगा। इतना आपको समझ में आ गया। चलो अब हम आगे देखते हैं नेक्स्ट हमारा। अब इसके बाद क्या है कि हमेशा आप याद रखना आई, वी, यू और दे, आई, वी, यू और दे, इसका मैं आपको यूज बता रहा हूं। ये हमेशा एज ए प्लूरल की तरह यूज होते हैं। आई, वी, यू, दे हमेशा प्लूरल की तरह यूज होते हैं, इन सब, इन चारों को छोड़ के, आई वी यू को छोड़ के, आई वी यू दे को छोड़ के हर चीज सिंगुलर होता है।
हर चीज सिंगुलर होता है, हर चीज उसको प्लूरल बनाया जाता है, वो एग्जिस्ट ही सिंगुलर में करता है। ये चीज आप दिमाग में बिठा लो, आप कभी कंफ्यूज नहीं होगे। आई वी यू दे, सिर्फ और सिर्फ ये चार ऐसे वर्ड हैं जो प्लूरल होते हैं, अदरवाइज हर वर्ड सिंगुलर होता है। ये चीज आपको याद रखना है, पहली चीज। दूसरी चीज, I we you, I we you, ये इसको छोड़ के बाकी सारे 3rd Person होते हैं। सिर्फ आई एज ए शब्द, वी और यू, इन तीनों को छोड़ के बाकी आप कुछ भी बोलो पूरी दुनिया में, आप बोर्ड बोलो, रेलवे बोलो, बस बोलो, ट्रक बोलो, गाड़ी बोलो, कुछ भी बोलो आप, डस्टर बोलो, माउस बोलो, लैपटॉप बोलो, मोबाइल बोलो, कुछ भी बोलो, वो हमेशा 3rd Person रहेगा, सिर्फ आई वी यू को छोड़ के। इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट करके आप लिख लेना इसे, कि आई वी यू दे हमेशा प्लूरल होते हैं, इनको छोड़ के बाकी सब सिंगुलर होते हैं। और आई वी यू इसको छोड़कर बाकी जितने भी हैं वो सारे के सारे 3rd Person होते हैं। जैसे गवर्नमेंट क्या हुआ, 3rd Person हो गया, पार्लियामेंट क्या हुआ, 3rd Person हो गया, कुछ भी 3rd Person होता है। इतना आपको समझ में आया क्या? ठीक है। अब देखो, मैंने आपको बताया था कि अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर लेगा, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल लेगा, इतना आपको पता है। अब एक चीज बहुत नोटिस करने वाली है कि अगर कोई भी चीज नाउन, अगर हम नाउन के बारे में देख रहे हैं, अगर वो सिंगुलर है तो दुनिया में अगर एग्जिस्ट कर रहा है, अगर दुनिया में, वर्ल्ड में अगर एग्जिस्ट कर रहा है तो उसका जो बॉर्न हुआ, उसका जो जन्म हुआ है, हमेशा एज ए सिंगुलर हुआ है, याद रखना। नाउन का जन्म हमेशा एज ए सिंगुलर होता है, सिंगुलर। फॉर एग्जाम्पल मान लो लड़का है, बॉय। अब कोई जन्म लेता है तो एज ए बॉय ही जन्म लेता है, एज ए लड़का जन्म लेता है, कोई भीड़ में, कोई झुंड में जन्म नहीं लेता है। तो एक लड़का जन्म लिया तो ये क्या हुआ, ये हो गया सिंगुलर। उसी तरीके से मान लो हो गई गर्ल, गर्ल भी एक लड़की हो गई, तो ये हो गई सिंगुलर। पूरी दुनिया में अगर एक चीज नाउन है, अगर पूरी दुनिया में कोई भी नाउन है तो वो हमेशा वो सिंगुलर होगा और उसको प्लूरल बनाया जाएगा। कैसे बनाया जाएगा, उसका तरीका है। अगर नाउन हमेशा याद रखना हमेशा सिंगुलर होता है, उसे प्लूरल हम तीन तरीके से बना सकते हैं, या तो यस जोड़ के, या तो ईएस जोड़ के, या फिर एंड जोड़ के। अगर बॉय है तो उसमें जोड़ दिया हमने बॉयज, कैच है उसमें हमने जोड़ दिया कैचेज, और अगर राम और श्याम है तो उसमें हमने एंड जोड़ के राम एंड श्याम बना दिया। यानी कि इसका हम प्लूरल बना रहे हैं इस तरीके से। यानी कि कोई भी जो नाउन होता है उसका जन्म हमेशा सिंगुलर की तरह होता है और उसे प्लूरल बनाया जाता है। और प्लूरल कैसे बनाया जाता है, उसमें एस और ईएस जोड़ के, ये आपको याद रखना है। उसी तरीके से होता है वर्ब। ये वर्ब आपको कहां मिलता है, ये मिलता है आपको डिक्शनरी में, याद रखना कहां मिलता है, डिक्शनरी में।
डिक्शनरी के जितने भी शब्द हैं सारे के सारे वर्ब होते हैं। वर्ब, वर्ब का जो जन्म होता है, वर्ब जो जन्म होता है वो हमेशा एज ए प्लूरल होता है। वर्ब का जो जन्म होता है वो हमेशा एज ए प्लूरल होता है। एग्जाम्पल गो, गो आप डिक्शनरी में देखोगे यानी कि जाना। गो कैसा शब्द है? ये है प्लूरल। ईट, ईट मतलब खाना, ये भी कैसा शब्द है? ये है प्लूरल। यानी कि ये जो वर्ब होता है इसका जो जन्म होता है डिक्शनरी में होता है और हमेशा ये हमेशा प्लूरल होता है, इसका सिंगुलर बनाया जाता है। अब ये जो वर्ब है इसका सिंगुलर कैसे बनेगा, तो याद रखना वर्ब में एस और ईएस जोड़ देते हैं तो वो बन जाता है सिंगुलर। यदि नाउन में हम एस और ईएस जोड़ दें तो वो हो जाता है प्लूरल, और यदि वर्ब में हम एस और ईएस जोड़ दें तो वो हो जाता है सिंगुलर। ये आपको याद रखना है। फिर से बता रहा हूं, नाउन का जन्म होता है हमेशा एज ए सिंगुलर, उसमें एस और ईएस जोड़ के हम बना देते हैं उससे प्लूरल। वर्ब का जन्म होता है डिक्शनरी में एज ए प्लूरल और उसको हम एस और ईएस जोड़ के हम उसको बना देते हैं सिंगुलर। ये चीज आपको मैं बताना चाहता हूं। और अब देखो, अगर सिंगुलर सब्जेक्ट है, नाउन का जन्म हमेशा एज ए सिंगुलर होगा, तो सिंगुलर सब्जेक्ट है तो ये वर्ब भी लेता है सिंगुलर। यदि, यदि प्लूरल सब्जेक्ट है, एस ई एस से हमने इसे कर दिया प्लूरल, अगर प्लूरल सब्जेक्ट है तो वर्ब कैसा लेगा, ये लेगा प्लूरल। अब इसका हम एग्जाम्पल देखते हैं। देखो यहां पे के साथ हमेशा लगेगा गोज। अब देखो, अब यहां पे राम और बॉय, ये कौन से नाउन है ये आपको बाद में पढ़ाऊंगा, समझ में आ जाएगा। जैसे कि राम है ये है प्रॉपर नाउन, ये जो बॉय है ये है कॉमन नाउन। ये सारी चीजें आपको समझ में आएगा जब मैं आपको पढ़ाऊंगा। अभी के लिए आप ये समझो कि ये नाउन ये है सिंगुलर, तो इसके साथ वर्ब लगा है सिंगुलर, ये है गोज। लेकिन इसका एक्चुअल वर्ड अगर आप डिक्शनरी में देखोगे इसको गो में मिलेगा, आपको जी ओ में मिलेगा। सेम उसी प्रकार से यह है यू, यू हमेशा प्लूरल की तरह यूज होता है, आपको मैंने अभी पढ़ाया। तो यू के साथ प्लूरल वर्ब भी लगेगा, तो इसके साथ हमेशा लगेगा गो। अगर गोज लगा दोगे you goes तो गलत हो जाएगा। सेम उसी प्रकार से यह है बॉयज, लड़के, बहुत सारे लड़के वो जाते हैं, उसके साथ कभी गोज नहीं लगेगा। सेम उसी प्रकार से मैंने आपको बताया था ना आई, आई का यूज हमेशा एज ए प्लूरल यूज होता है, प्लूरल सब्जेक्ट की तरह यूज होता है, इसीलिए इसका जो वर्ब लेगा हमेशा ये प्लूरल लेगा, इसलिए इसके साथ आई गो लगाए। तो ये चीज बहुत ही बेसिक है और बच्चों को बहुत कंफ्यूजन होता है। ये चीज मैंने आपको यहाँ पे कॉन्सेप्ट देने की कोशिश किया है। ये चीज आप बार बार वीडियो देखो, आपको हमेशा के लिए ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, कभी डाउट नहीं होगा।
क्योंकि बच्चे मैंने ऐसे देखा है कभी आई गोज लगा देंगे, कभी ही गो लगा देंगे, ऐसा नहीं होता है। ही है तो गोज लगेगा, क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर वर्ब भी लगेगा, और आई है तो हमेशा गो लगेगा, आई गोज नहीं लगेगा। ये चीज़ समझना है आपको, ठीक है। अब इस पे मैं नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिस सेट लेके आऊँगा तो आपको और प्रैक्टिस हो जाएगी, आपको और समझ में आएगा, ठीक है। ठीक है, फिलहाल यहीं पे क्लास को एंड करते हैं। Okay, thank you, thank you so much.